तो ये मेरी पहली पोईट्री है जो कि मैंने अपने माँ बापा को डेडिकेट की है तो ये कहानी मेरी शेरा और मेरी ताकत की है जो कि मेरी जुबानी है मेरी शेरा जो कि मेरी माँ और मेरी ताकत जो कि मेरे पापा है माँ पापा इनके लिए जितना बोलो इतना कम है भी से दुनिया में एक यही तो है, जो बिना मतलब के मेरे संग है। मेरे मां पापा मेरे लिए मेरे सारी दुनिया से लड़ जाते हैं। एक यही जो है जो बिना कहे मुझसे कितना कुछ कह जाते हैं, चोटी सी थी, जब मैं चोटी सी थी तब पहली बार उनकी उंगली थामे थी और आज इतनी बड़ी हो गई हूँ कि कभी कभी गुस्से मुझे उंकी उंगली जटक भी देती हूँ, पर वो तो उनों लोग तब पहली मेरी उंगली थामें, मुझे हर मन्जिल पर ले जाने को तयार थे, और यहां भी मैं वही उंगली थाम के यहां तक आप और पहुची हूँ, और जब आही गई हूँ, तो पीछे मुड करना देखूंगी, मैं अपनी पापा की बेटी हूँ हर मुश्किल को निकाल बा लाडली होती है। कि मेरी हर खुशी उनकी उनका हर दुख मेरा हो जाए। कि मेरी जितनी खुशी हो सब उनकी उनका हर दुख मेरा हो जाए। मैं बस यही चाहती हूँ कि मेरी दूआ एक खुदा कुबूल हो जाए। मैं गाना हूँ तो वो उस गाने की ताल बनते है। कि मैं जो गाना हूँ वो उस गाने की ताल बनते हैं, जमाना कुछ मुझे बोले तो वो मेरी ढाल बनते हैं, जो मांगा वो दिया है उन लोगोंने, कि मैंने उनसे अस तक जो मांगा वो दिया है उन लोगोंने, एक बेटे सा प्यार मुझ जैसी बेटी को दिया है उन्होंने, उन्हें कोई चोट पहुचे ये मैं कभी देख नहीं सकती कि उन्हें कोई चोट पहुचे ये मैं कभी सह भी नहीं पाऊंगी उनसे कितनी महबत करती हूँ ये मैं उनसे कभी कह भी नहीं पाऊंगी मेरी हर गलतियों पर कुछ ना कुछ सिखाया है मुझे कि मेरी हर गलतियों पर कुछ ना कुछ सिखाया है, कुछ अच्छा किया है, तो मेरी पीट को भी सहलाया है, कुछ इसी तरह से मेरे बाब आपने मुझे जिन्दगी जीना सिखाया है, कुछ ना करकर भी बहुत कुछ कह जाते हैं, कि कुछ ना करकर भी वो लोग बहुत कुछ क तो फिर नजाने क्यों आजकल के बच्चे माबाप को बहुत समझ लेते हैं और चार पैसे क्या कमा ले चार पैसे क्या कमाने उन लोगों को विद्धा आशम छोड़ाते हैं उन लोगों को विद्धा आशम छोड़ाते हैं और अंत में बस इतना ही कहना था मुझे कि बस इतना मुझे बाकी आपकी मर्जी है एक बार याद रखना दोस्तों माबाप के अलावा पूरी दुनिया फरीदी है पूरी दुनिया फरीदी है यह कुछ लाइने मैंने लिखी थी जो कि मैं कुछ लोगों को डेडिकेट करूंगी बड नेम नहीं उपन करूंगी तो जूट ने तो जो बनाया नजरों में कि संदेय ने आजकल घर जो बनाया नजरों में भरोसा भी डगमगाता है अब दिल की कैसे कोई सुने अब कि आजकल दिल की कैसे कोई सुने अब दिमागी हावी हो जाता है अब फरेभरी इस दुनिया में इंशान कहां रिस्तिनिभाता है अब और कै कैसे कोई समझौथा हो यहां कि ase कोई भी समझौथा हो यहां अहमें टकर आता है जूट ने तो इतना पहरपसाद लिया विस पहासी इश्किचाथा है थैंक यू